तो आज हम डिस्कस करेंगे एक और प्रॉब्लम जो कि GFG का है, प्रॉब्लम ऑफ द डे। क्या कह रहा है कि लाइसेंस की फॉर्मेटिंग, ठीक है, लाइसेंस का की फॉर्मेटिंग करना है हमें। हमारे पास क्या दे रखा है कि स्ट्रिंग एस है, थोड़ा सा नीचे करता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास कुछ स्ट्रिंग है एस, ठीक है, consist of only alphabetic alphabetic and numerical characters and dash. तो इसमें क्या क्या है, एक तो अल्फ़ाबेट्स होंगे यानी ए बी सी डी जो हो गया, एक न्यूमेरिक वैल्यू होगा और एक डैश होगा, ठीक है। ये तीन चीज़ें हैं इस स्ट्रिंग में। String is separated into N plus one group by N dash. तो इनकी ग्रुपिंग किया गया है एन प्लस वन ग्रुप में एन डैशेस है। तो अगर मतलब इसमें क्या है कि जैसे तीन डैश है, इसका मतलब क्या है कि चार की ग्रुपिंग होगी, मतलब चार टोटल ग्रुप होंगे। देखो चार ग्रुप है ना, पहला ग्रुप ये रहा, दूसरा टू ई वाला हो गया, और तीसरा नाइन, और चौथा ये हो गया, ठीक है। यानी एन प्लस वन ग्रुप है अगर एन डैश है उसमें तो, ठीक है। और हमारे पास एक इंटीजर के दे रखा है, ठीक है। के क्या है भी बता रहा हूँ, we want to reformat the string. String को हम दोबारा से फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं, नई स्ट्रिंग बनाना चाहते हैं एक तरह से, such that each group contain exactly K character. तो हर ग्रुप के पास क्या हो, के कैरेक्टर हो, ठीक है, एक्सेप्ट द फर्स्ट ग्रुप, पहले ग्रुप को छोड़ के, which could be a shorter than K but still must contain. तो इसमें क्या कह रहा है कि हमें जितने भी एलिमेंट है टोटल, जैसे इसमें जितने भी एलिमेंट है उसे हमें के के ग्रुप में डिवाइड करना है। के ग्रुप मतलब जैसे के की वैल्यू फोर है तो चार चार का ग्रुप बनाना है हमें। और जो फर्स्ट ग्रुप है, अब हो सकता है कि चार चार जैसे कर रहा हूँ, जैसे ये सेकंड एग्जांपल देखो, अच्छा मैं समझाता हूँ, चलो एग्जांपल को उठा के क्या कहना चाह रहा है, ठीक है। तो पहले ये स्टेटमेंट पढ़ लो कि आ, पहला ग्रुप में क्या होना चाहिए, फर्स्ट ग्रुप में शॉर्टर हो सकता है, मस्ट कंटेन एटलीस्ट वन, यानी पहला ग्रुप के से छोटा होगा, कम से कम एक करेक्टर तो होना चाहिए उसमें। Further there must be a dash inserted between the two group, दो ग्रुप के बीच में अगर हम कर रहे हैं तो डैश होना चाहिए, सेपरेट करना चाहिए वो दोनों ग्रुप, ठीक है। और any you should convert all lower case, lower case जितने भी होंगे तो हमारे आउटपुट में सिर्फ अपर केस ही आएंगे, ठीक है, समझ आता है। तो अब इसको देखते हैं एग्जाम्पल, ठीक है। तो दूसरा एग्जाम्पल पहले देखते हैं, ठीक है, ये वाला एग्जाम्पल। तो इसमें क्या है, के इक्वल टू टू। तो इस क्वेश्चन का क्या मतलब है, जैसे ये स्ट्रिंग दे रखा है, क्या है, two five G three J. इसमें कहा कि हमें इसको जो भी स्ट्रिंग है उसमें पहला ग्रुप को छोड़ के बाकी जितने भी मैं ग्रुपिंग करूँगा, देखो ये ग्रुप आया, एक, एक ये ग्रुप आया, उनकी साइज़ क्या होना चाहिए, के साइज़ होना चाहिए, यानी टू साइज़ होना चाहिए। और पहले ग्रुप का कंडीशन क्या है, या तो इसकी साइज़ क्या होगा, के से छोटा होगा या मिनिमम वन साइज़ का होगा, ठीक है। तो देखो हम इसमें अप्रोच कैसे फॉलो करेंगे, सिंपल सा क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है। तो हमें कितने चाहिए, के के का एक विंडो मान लो कि के के साइज़ का हमें स्ट्रिंग चाहिए, तो हम क्या करेंगे, देखो पहले वाले पे तो रिस्ट्रिक्शन है नहीं कि कितने साइज़ चाहिए, तो अगर मैं एक फोर लूप चलाऊँ यहाँ से और करेक्टर काउंट काउंट करता जाऊँ कितने करेक्टर का बनाना है, तो वो तो मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हमें तो पहले से अंदाज़ा नहीं है ना इस प्रॉब्लम में कि जो मान लो के की वैल्यू इसमें फोर है, फोर है ना, तो अब पहले जब मैं पहला ग्रुपिंग करूँगा यहाँ से, मान लो स्टार्टिंग मैंने यहाँ से करी, तो मैं क्या लूँ कि उसने कहा कि जो फर्स्ट ग्रुप होगा वो या तो के से छोटा होगा या कम से कम एक होगा। तो अब मैं क्या लूँ, एक लूँ, दो लूँ या तीन लूँ, मैक्सिमम छोटा के लिए तीन तक जा सकता हूँ। तो यहाँ कन्फ्यूजन हो जाएगी। लेकिन पीछे से सपोज करो कि मैं यहाँ से स्टार्ट करता, तो देखो मैं क्या करता कि पहले चार करेक्टर एक टेम्प में स्टोर करा लेता। जैसे मैं क्या कहना चाहता हूँ, पहला देखो डब्लू आया, एक के की वैल्यू क्या हो गया आप तीन, मतलब के एक कम हो गया, एक करेक्टर हमें मिल चुका है, ठीक है। फिर हम यहाँ पे आए, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगा, फिर दो हो जाएगा, ठीक है। फिर हम यहाँ पे आए, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। फिर हम जब यहाँ पे आएंगे तो के की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, यानी एक चार लेंथ की करेक्टर मिल गया हमें, ठीक है। इस कैरेक्टर से हमने एक क्या बना दिया, ग्रुप बना दिया, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, जैसे ही हमें ये मिल जाएगा तो हम क्या करेंगे, एक डैश डाल देंगे ग्रुप करने के बाद, और फिर क्या कर देंगे कि एक उसको दोबारा से सेट कर देंगे, किसके इक्वल, मतलब के की वैल्यू फोर के इक्वल, मतलब दिखाता हूँ मैं कैसे करना चाहता हूँ एक बारी, ठीक है। तो इसका कोड के साथ देखते हैं, समझ गए ना लॉजिक की, मतलब पीछे से स्टार्ट क्यों करा, क्योंकि हमें लास्ट एलिमेंट से तो हमें पता है कि चार चार कैरेक्टर की ग्रुपिंग तो होगी होगी, तो हमने चार की पहले बना ली। क्योंकि देखो अगर मान लो ये जैसे इसमें तो क्या हो गया, इस केस को देखो, जैसे इसमें क्या है कि टोटल लेंथ इसकी कितनी है, दो दो चार एक पाँच लेंथ क्या है, तो अगर मैं इसे के से डिवाइड करूँगा तो क्या आएगा, टू आएगा, है ना, यानी दो दो के दो ग्रुप बन सकते हैं और एक लास्ट में बच जाएगा। तो इसलिए हमने कहा कि पीछे से स्टार्ट करो ताकि वो जो दो ग्रुप बने वो तो हमने ले लिया और जो बच जाएगा वो हमने फर्स्ट स्ट्रिंग को देंगे। तो इसको कोड में दिखाऊंगा ना तो वो ज़्यादा ईजी हो जाएगा, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको देखते हैं अब, ठीक है। तो इसको देखो कोड को ध्यान से देखना, बिल्कुल ईजी है, इसमें coding भी ज़्यादा मुश्किल है नहीं। देखो पहले हमने क्या किया, एक एन ले लिया जो कि साइज़ है, और फिर हमने दो स्ट्रिंग लिया। एक स्ट्रिंग क्या होगा हमारा आंसर वेरिएबल, जो हमारा एक्चुअल में आंसर आएगा, ठीक है। दूसरा क्या है, एक टेम्प वेरिएबल। टेम्प क्यों लिया भैया, देखो पहले जो चार कैरेक्टर आया, जब मैं यहाँ से मूवमेंट करूँगा तो मुझे कुछ कैरेक्टर्स मिलेंगे, तो उन कैरेक्टर को स्टोर भी तो करना होगा ना, तभी तो मैं ग्रुप में लास्ट में डालूंगा। तो इसलिए मैंने कहा कि यहाँ से हम क्या करेंगे, एक टेम्प भी ले लूँगा, ठीक है, टेम्प ले लिया।
उसके बाद हम लास्ट से स्टार्ट करा, वो मैंने बता दिया ग्रुपिंग के लिए हेल्पिंग होगी, क्योंकि के ग्रुप का हमें चाहिए पीछे से, तो स्टार्टिंग से तो हमें फिक्स नहीं है ना, क्योंकि फर्स्ट ग्रुप में एक भी आ सकते हैं, दो भी आ सकते हैं और के माइनस वन भी आ सकता है यहाँ तक, ठीक है। फिर एक करेक्टर आएगा, देखो ऐसा एक करेक्टर सी एच लिया, एक करंट करेक्टर, मतलब यहाँ से हमने स्टार्ट कर दिया इसे, ठीक है। तो हमारा करेक्टर आ जाएगा सी एच, ठीक है। फिर हमने कहा कि अगर वो डैश है, अगर हो सकता है कि करेक्टर डैश है ना, तो उस केस में हम प्रोसेस करने की नीड है नहीं, तो हमने कहा कंटिन्यू, मतलब कि नेक्स्ट इटरेशन में चले जाओ। तो यहाँ पे तो अभी डैश नहीं है। अभी देखो टेम्प की वैल्यू क्या है, थोड़ा सा राइटिंग का ध्यान मत देना, इस पर लिखा नहीं जाता, फिर भी मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी टेम्प तो एम्प्टी है, ठीक है। फिर हम ये क्या है, क्या ये डैश है? नहीं, डैश नहीं है, एफ है। तो हमने कहा कि टेम्प में ना इसे ऐड कर दो। अब देखो ऐड करने वक्त उसने कंडीशन बोला था कि जो भी लोअर केस है उसे अपर में बदल दो, तो ये टू अपर जो होगा, अगर करेक्टर लोअर केस है तो उसे अपर केस में बदल देगा। ये फंक्शन होता है इनबिल्ट सी प्लस में, तो ये क्या आ जाएगा, एफ आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे टेम्प में क्या आ गया, एफ स्टोर हो गया, ठीक है। अब देखो एफ का साइज हमें के तक लेके जाना है, तो इसलिए हमने नेक्स्ट में इसी एल्स में क्या चेक करा लिया, देखो ये हमने साइज चेक करा लिया कि क्या टेम्प का जो साइज है वो के के इक्वल हो गया, यानी के के इक्वल हो जाएगा, क्या मतलब है कि उस ग्रुप एक मिल गया हमें, तो हम क्या करेंगे उस ग्रुप को ऐड कर देंगे आंसर में, ठीक है, और फिर डैश लगा देंगे बीच में, ठीक है। अभी मैं समझाता हूँ, अभी छोड़ दो कि अभी क्या साइज क्या है टेम्प का, एक है, तो के के इक्वल नहीं है ना, ठीक है। तो नेक्स्ट इटरेशन में जाओ, यानी अब क्या आ गया, यहाँ पे आ जाएगा आई की वैल्यू, ठीक है। फिर हमने चेक किया क्या वो डैश है, नहीं डैश तो नहीं है, इसको मैं दूसरे कलर से बताता हूँ। क्या वो डैश है, डैश नहीं है, तो हम इस लूप में दोबारा आ गए। फिर से हमने करेक्टर को चेंज किया तो क्या आ गया, थ्री आ गया, देखो थ्री आ गया, आंसर में ऐड कर, टेम्प में ऐड कर दिया, ठीक है। अब हमने चेक किया, देखो आप ध्यान से समझना, क्या जो टेम्प का साइज है वो के के इक्वल है, हाँ देखो टेम्प का साइज टू है, हमारा के भी क्या है टू है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, जो हमारा आंसर स्ट्रिंग था आंसर, उसमें हम क्या करें, इस टेम्प को स्टोर कराएंगे ना कि एक ग्रुप हमें मिल गया, यानी पहला ग्रुप क्या हो गया एफ, पहला ग्रुप नहीं मतलब एक ग्रुप मिल गया एक तरह से, एफ थ्री हो गया, ठीक है। तो पहला काम हम इस रूप में क्या करेंगे, आंसर में टेम्प को ऐड कर दिया। ऐड करने से यही होता है ना कि ये यहाँ आ जाएगा, ठीक है। फिर क्या करेंगे, कहा था कि बीच में ग्रुप के क्या आना चाहिए, डैश आना चाहिए सेपरेट के लिए, तो यहाँ फिर डैश लगा दिया, चलो डैश लगा दिया, ठीक है, फिर उसके बाद क्या करेंगे, अब देखो क्योंकि हमें एक ग्रुप मिल चुका तो इस टेम्प को क्या कर दूंगा, दोबारा एम्प्टी कर दूंगा, यानी फिर से स्टार्ट करो ग्रुपिंग करना। ठीक है, तो अब क्या आ जाएगा, आई यहाँ पे आ गया, आई यहाँ पे आ गया। फिर से इसने चेक किया क्या जी तुम डैश हो, नहीं डैश तो नहीं है, तो फिर जी को अपर केस में बदला, यानी कैपिटल जी हो गया। ठीक है, कैपिटल जी हो गया। फिर उसके बाद फाइव आएगा तो ये हो गया फाइव। फिर से देखो इसका साइज क्या हो गया, दो साइज हो गया ना, और के की वैल्यू क्या है दो, यानी इसको हिट कर गया, मतलब temp equal equal to size वाला कंडीशन ट्रू हो गया। तो फिर से हम क्या कर देंगे, आंसर को टेम्प में डाल देंगे, तो आंसर क्या आ जाएगा जी और फाइव यहाँ आ गया। अब आंसर में डालने के बाद क्या करते थे, बीच में एक डैश लगाते थे, डैश लगा दिया भाई। फिर क्या करते थे, इसको कट करके दोबारा से एम्प्टी कर देते थे ताकि नई विंडो को तलाश कर सके। ठीक है, अब अगले करेक्टर क्या है, आई यहाँ पे आएगा, तो आई तो इस बार डैश हो गया, तो डैश होने पे हम कुछ करते हैं नहीं, कंटिन्यू कर जाओ। ठीक है, तो आई यहाँ आ गया। तो इसमें देखो क्या है, फिर से टेम्प की वैल्यू में ऐड कर दिया इसे टू, फिर हमारा आंसर में आ गया। देखो तो देखो हमारा आंसर कैसा आ रहा है, उल्टा आ रहा है। देखो आ रहा है ना आंसर, आंसर इसका क्या आना चाहिए, अगर ये स्ट्रिंग है इसमें ग्रुपिंग कैसे आनी चाहिए, टू पहला ग्रुप क्या बनेगा टू कॉमा, दूसरा ग्रुप होगा फाइव जी, ठीक है, तीसरा ग्रुप क्या होगा थ्री एफ, तो ये ग्रुपिंग हो जानी चाहिए। लेकिन हमारा क्या आ रहा है देखो टू जी, और तो इसको उल्टा कर देंगे, रिवर्स करने पे आया टू कॉमा, देखो वही आ जाएगा ना फाइव जी, ये टू पहले आ जाएगा, फिर फाइव और जी और फाइव रिवर्स हो जाएंगे, फिर ये, तो देखो रिवर्स करना पड़ेगा हमें। ठीक है, तो वही हमने यहाँ पे किया। ठीक है, तो ये देखो मैंने यहाँ पे ना रिवर्स कर दिया। अच्छा ये क्यों कर रहा है टेम्प, ये एक्स्ट्रा लाइन क्यों ऐड कर रहा है, देखो ध्यान से, जब हमने लास्ट वाली स्ट्रिंग डाली किसकी, टेम्प की, जो ये था टू, इसके बाद क्या कोई आई है हमारे पास, देखो एक भी आई नहीं है, और अभी इसका साइज क्या है वन है, तो हम इस लूप में तो जाते ही नहीं कि के के साइज के बराबर है कि नहीं, तो वो जो करेक्टर है वो तो हम ऐड करें ही नहीं, तो यानी जब लास्ट में जो भी बच गया इसमें उसको हमने ऐड कर दिया, देखो तो इसलिए हमने ये लगाया, फिर रिवर्स कर दिया क्योंकि हमारा आंसर रिवर्स में आ रहा है। ठीक है, आई थिंक कोड क्लियर होगा, इजी सा कोड है, आप भी कर सकते हो इसे। अब इसका रन करके देखते हैं। देखो तो ये एक मिस्टेक आ रही है डैश। अब देखो ये कैसे आया, देखो हमने क्या करा, पीछे से स्टार्ट किया, तो इसमें लिख के दिखाता हूँ मैं। देखो तो हमने क्या कर रहे थे, जब भी आंसर में ऐड कर रहे थे लास्ट में एक डैश ऐड कर रहे हैं। ठीक है, तो एक एक्स्ट्रा डैश आ जाएगा यहाँ पे। एक्स्ट्रा डैश कैसे आएगा देखो ध्यान से समझोगे, जैसे ये वाला एग्जाम्पल है, आ गया, हाँ ये एग्जांपल देखो, तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो पहले जे आएगा, फिर थ्री आएगा, ये इसको हमने ऐड कर दिया आंसर में, ठीक है। फिर डैश लगाया, फिर फाइव आएगा, फिर जी आएगा, फिर हमने डैश लगाया, फिर क्या आएगा, टू आएगा, फिर हमने डैश लगाया। तो देखो हम क्या कर रहे थे कि पहले आंसर में ऐड कर रहे थे टाइम को, फिर डैश लगा ही रहे, इसमें कोई कंडीशन है नहीं कि आंसर ऐड करने के बाद हमें डैश लगानी है। तो हमने आंसर जब ऐड किया तो एक एक्स्ट्रा डैश आ गया, तो इस डैश को हमें रिमूव करना होगा। देखो जब हम इसे रिवर्स कर देंगे तो रिवर्स करने पे ये डैश पहले आ जाएगा। देखो टू आएगा, comma five G comma three J. तो ये जब ग्रुपिंग होगी तो पहले पोजीशन पे होगी या फिर नहीं होगी, दो ही कंडीशन हो सकती है। तो हमने चेक लगा देंगे यहाँ पे, एक सिंपल सा चेक लगा देंगे। तो चेक क्या लाएँगे कि हम चेक करेंगे पहले कि इफ़ जो हमारा आंसर है उसके जीरो वाली वैल्यू पे क्या एक डैश पड़ा है, अगर पड़ा है तो क्या करेंगे, इरेज कर देंगे, उसे हटा देंगे। तो उसको कैसे करते हैं, आंसर डॉट इरेज। अब इरेज हमें करना क्या है, ठीक है, तो इरेज किसे करना है, जो बिगिनिंग में होगा, यानी आंसर सॉरी डॉट बिगिन, यानी बिगिन का जो कैरेक्टर है उसे डिलीट कर दो, अगर वो डैश है तो, नहीं तो नहीं करो, ठीक है। तो कंपाइल करो, चल गया, ठीक है। सबमिट करके भी देख सकते हो, ठीक है। देखो कितना इजी प्रॉब्लम था, मीडियम लेवल दे रखा है पर इजी था कि हमने सबसे पहला चीज़ क्या सोचा कि स्ट्रिंग हम कहाँ से जनरेट करना स्टार्ट करें, क्योंकि पहले वाले पे कुछ कंडीशन था कि छोटा हो बड़ा हो या, लेकिन लास्ट से तो हमें उस के लेंथ की चाहिए। तो हमने क्या करा कि एक विंडो सेलेक्ट किया के लेंथ का, कि एक टेम्प लिया उसमें ऐड करते गए, जब तक ऐड करते गए जब तक उसकी साइज़ क्या ना हो जाए के के बराबर। जैसी साइज़ हो गया उसको टेम्प में आंसर में डाल दिया। अब क्योंकि एक टेम्प हमें मिल चुका है तो नेक्स्ट टेम्प के लिए हमने क्या कर दिया, नेक्स्ट के एलिमेंट के लिए उसको दोबारा से इनिशियलाइज कर दिया। फिर उसके बाद क्योंकि हमारा आंसर रिवर्स आएगा तो रिवर्स कर दिया। इसमें हमने क्योंकि आंसर में एक एक्स्ट्रा डैश आ सकता है किसी किसी केस में, जैसे इस केस में देखो, इस केस में आएगा, ठीक है, जिसमें हिट नहीं करेगा विंडो साइज।
और फिर तो हमने वही चेक लगा दिया कि अगर पहला डैश है तो उसे ना इरेज कर दो। इरेज क्या होता है, एक फंक्शन होता है और उसमें एक पैरामीटर जाता है, इस पैरामीटर पे जो भी वैल्यू है उसको इरेज कर देगा। जैसे array answer dot begin, begin का मतलब जो स्टार्टिंग होगा आंसर स्ट्रिंग का, उसे डिलीट कर देगा। फिर हमने रिटर्न कर दिया। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन, पता है गूगल का क्वेश्चन था, तो कॉन्ग्रेचुलेशन, हमने बहुत ही बड़ी कंपनी किंग है एकदम, ड्रीम कंपनी क्वेश्चन करा है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना।